नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। बिहार में चल रही राजनीतिक उथल-पुथल को लेकर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए एनसीपी के अध्यक्ष शरद पवार ने BJP पर निशाना साधा। शरद पवार ने कहा कि BJP अपने सहयोगी दलों को खत्म करने का काम कर रही है। शरद पवार के इस आरोप पर राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने उन्हें करारा जवाब दिया है। देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि विधायक कम होने के बावजूद हमने शिवसेना को मुख्यमंत्री का पद दिया है। हालांकि आपको पता ही होगा कि मूल रूप से शरद पवार का दर्द थोड़ा अलग है। देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि शिवसेना हमारा सहयोगी दल है, उसके पास 50 विधायक है, वहीं हमारे पास 115 विधायक है। शिवसेना के मुख्यमंत्री का पद भी दिया गया है। कल शिवसेना के 9 और हमारे 9 सहित कुल 19 लोगों ने मंत्री पद की शपथ ली। मुझे ऐसा लगता है कि शरद पवार का दर्द थोड़ा अलग है और वो आपको भी पता है। शिवसेना और शिंदे समूह इसमें चिन्ह को लेकर विवाद चल रहा है। शरद पवार ने कहा कि जब मैंने Congress छोड़ी तो पार्टी और चुनाव चिन्ह दोनों बदल चुके थे। उस पर भी देवेंद्र फडणवीस ने जवाब दिया। उन्होंने कहा, जब शरद पवार ने दल बदल लिया तो दल, तब दल बदल विरोधी कानून अस्तित्व में नहीं था। हालांकि ऐसा कानून अब अस्तित्व में है, इसीलिए कानूनी लड़ाई लड़नी होगी। इसीलिए Eknath Shinde ये कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं। वहीं महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के नेता देवेंद्र फडणवीस ने शरद पवार पर कटाक्ष करते हुए कहा कि कुछ और है जो एनसीपी जो है जो उन्हें ज्यादा दुख दे रहा है। पवार फडणवीस ने पवार द्वारा भाजपा की आलोचना के मद्देनजर ये टिप्पणी की, जिसमें उन्होंने अपने क्षेत्रीय सहयोगियों को धीरे-धीरे खत्म करने का आरोप लगाया। पवार ने यह भी कहा कि भाजपा शिवसेना को कमजोर करने और पार्टी में विभाजन पैदा करने की योजना बना रही है। फडणवीस ने ठाणे में संवाददाताओं से बात करते हुए कहा कि कुछ और है जो पवार को ज्यादा आहत करता है, हर कोई इसे जानता है। पवार की पार्टी महाराष्ट्र में पिछले शिवसेना की अगुवाई वाली maha vikas aghadi सरकार की घटक थी, जो इस साल जून में शिवसेना विधायक Eknath Shinde और 39 अन्य विधायकों के विद्रोह के बाद गिर गई थी। महाराष्ट्र में शिंदे के नेतृत्व वाले मंत्रिमंडल के, के विस्तार पर श्री फडणवीस ने कहा कि मीडिया में पहले ही कैबिनेट विस्तार के बारे में बहुत सारी अटकलें हैं, लेकिन अटकलें पूरी तरह से झूठी होने जा रही है। एक बार विभागों का आवंटन हो जाने के बाद आपको एहसास होगा। एक दिन पहले मुख्यमंत्री शिंदे ने पद की शपथ लेने के 41 दिन बाद अपने मंत्रिमंडल का विस्तार किया। शिवसेना और भाजपा ने शिंदे गुट के 9-9 सहित कुल 18 विधायकों ने जो है कैबिनेट मंत्री कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली। देवेंद्र फडणवीस ने बिहार के राजनीतिक घटनाक्रम पर भी टिप्पणी की। पिछले बिहार विधानसभा चुनाव में भाजपा ने जदयू से अधिक सीटें जीती थी, लेकिन फिर भी नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनाया गया था। वह भाजपा है जो अपने सहयोगी का ख्याल रखती है और अगर हम बिहार में सत्ता में नहीं है तो हम कल निश्चित रूप से वहां होंगे, ऐसा देवेंद्र फडणवीस कहते नजर आए। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से इस वक्त महाराष्ट्र में माहौल बने हुए हैं, जिस तरीके से बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ है, अचानक से जो है एक बदलाव देखने के लिए मिला। अभी हाल ही फिलहाल में जो है महाराष्ट्र में भी इस तरीके से सियासी उलटफेर देखने के लिए मिला है। तो ये सारी चीज़ें जो है जब इसे कॉम्बाइन किया जा रहा है तो कहीं ना कहीं कई सारे सवालों को जन्म दे रहा है और यही कारण है कि इन सवालों को लेकर ही आज के वक्त में जो है कटाक्ष किए जा रहे हैं, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर देखने के लिए मिल रहा है। पहले मंत्रिमंडल विस्तार नहीं हुआ था, तब शरद पवार, अजीत पवार की तरफ से लगातार बयानबाजी की जा रही थी, तंज कसा जा रहा था सरकार पे कि सरकार कुछ नहीं कर रही है, सरकार को लगता है ये दो लोग ही इनफ है चलाने के लिए, सरकार ये अपनी तरह से ऐसे प्रयास नहीं कर रहे हैं, इसी तरीके से उन्होंने छोड़ कर रखा। कई सारी कई तरह की जो बातें हैं वो निकल कर सामने आ रही थी और इसी बीच आप देख सकते हैं कि इस तरीके से बातें आ रही थी, इस तरीके से बयानबाजी हो रही थी और अब इन सभी को सुनते हुए महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने जवाब देने का सही समय इसे समझा और उन्होंने मुंहतोड़ जवाब भी शरद पवार को दिया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि शरद पवार का दुख कुछ और है, शरद पवार कहीं कि उनको ये दुख है कि अब उनकी पार्टी जो है वो सत्ता में नहीं है। शरद पवार को दुख है कि Sanjay Raut जैसे उनके जो करीबी नेता थे आज जेल में है। शरद पवार को कई मामलों को लेकर काफी दुख है और यही कारण है कि उस दुख को व्यक्त करने का और कोई तरीका उन्हें समझ नहीं आ रहा है, तो वो अलग अलग बहाने, अलग अलग तरीके, अलग अलग आप कह सकते हैं कि अलग चीज़ें, अलग मुद्दों को घसीट के इसमें लेकर आ रहे हैं ताकि उन्हें कोई मुद्दा मिल सके जिस मुद्दे को लेकर वो BJP या केंद्र सरकार पर निशाना साध सके। और आज के वक्त में शरद पवार यही करते नजर आ रहे हैं। बिहार में परिवर्तन हुआ सत्ता तो अब उसे लेकर भी तंज कस रहे हैं, कैबिनेट जब विस्तार नहीं हुआ था उसे लेकर तंज कसते थे। और शरद पवार कई बार ऐसे मौके हैं जब शरद पवार जब सामने होते हैं तब तो BJP जो है Modi जी या फिर ऐसे लोगों के सामने बहुत ही मुस्कुरा के बहुत ही प्यार से बात करते नजर आते हैं, लेकिन जैसे ही जब बदलता है वक्त तो वैसे ही उनके बात करने का विचार समय सब कुछ बदल जाता है। यही पवार है जिसके लेकर कभी Sanjay Raut कहा करते थे कि मैं पवार का आदमी हूँ, और यही वो शरद पवार है जो आज के वक्त में एक शब्द जो है Sanjay Raut के लिए कहते नजर नहीं आते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि Sanjay Raut के खिलाफ जो Sanjay Raut के खिलाफ जिस तरीके से एक्शन लिए जा रहे हैं, अगर एक शब्द भी मैंने कहा तो मेरी तरफ भी ये चीजें हो सकती है और इसी वजह से अपना पल्ला भी इस पूरे मामले से वो झाड़ते नजर आए। और इन सभी को देखते हुए देवेंद्र फडणवीस ने देखा कि जिस तरीके से ये हमेशा ही कहते रहते हैं कि शिव सैनिकों को खत्म किया गया, शिव सैनिकों को तोड़ा गया, Shiv sena को खत्म करना, कमजोर करना, फूट डालना, यही सब इन्हें आता है। तो ये सारी बातों को सुनते हुए अब आप कह सकते हैं कि सारी चीज़ों को देखते हुए, सुनते हुए, बातें समझते हुए आखिरकार उन्हें यह लगा कि जो है अब इसका जवाब देना ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरीके से शरद पवार कह रहे हैं शिवसेना शिवसेना कभी ख़त्म ही नहीं हुई, शिवसेना ने बस अपना लीडर बदल लिया है, शिवसेना ने उस लीडर को फॉलो करने से मना कर दिया है जिसके लिए Maharashtra से ज़्यादा इंपॉर्टेंट Congress और एनसीपी है। तो साफ तौर पर शिवसेना जो जिन लोगों को मिलाकर यह शिवसेना थी और उस शिवसेना के आप कह सकते हैं कि लीडर uddhav thackeray थे, जिसे लीडर बनाया गया, ठीक है, शिव सैनिकों ने ही जिसे लीडर बनाया, उसी शिव सैनिकों को अब ये लगा कि अब uddhav thackeray लीडर पद के लिए अब सही नहीं है, अब इस पदभार को Eknath Shinde बखूबी निभा सकते हैं और उन्होंने अपना लीडर बदल दिया, क्योंकि उन्हें हिंदुत्व से प्यार था, क्योंकि उन्हें आ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो uddhav thackeray की अच्छी नहीं लगी। उन्हें बस ये समझ नहीं आया कि शिवसेना है, शिव सैनिक है, लेकिन शिव सैनिकों को इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है, इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स एनसीपी के पास रहते हैं, उनकी बातें नहीं सुनी जाती है, उन्हें काम करने का मौका नहीं दिया जाता है और सबसे बड़ी बात उनको जो काम मिलते हैं उसमें भी बहुत ज़्यादा दखलंदाजी की जाती है। शरद पवार के जो लोग होते हैं, पवार के लोगों से uddhav thackeray कैसे भी मिल लेते हैं, लेकिन खुद शिव सैनिकों से मिलने के लिए घंटों और घंटे दिन में तब्दील हो जाते हैं और लंबा इंतजार करना पड़ता है। कई सारी कंप्लेंट्स थी और इसके बाद आखिरकार एक मौका मिला और एक मौके को देखते हुए, मौके की नज़ाकत को देखते हुए उन्होंने अपने लीडर को बदलने का फैसला लिया और Maharashtra में सरकार टूट गई। और टूटने का नतीजा ये हुआ कि विपक्ष में आज एनसीपी बैठी हुई है, सत्ता में BJP और Eknath Shinde का जो है एक जोड़ देखने के लिए मिल रहा है। मुख्यमंत्री का पद Eknath Shinde और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को दिया गया है और देवेंद्र फडणवीस बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको चलाते हुए मंत्रिमंडल विस्तार करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और हर उठाए गए सवाल का भी मुंहतोड़ जवाब देते हुए आगे की तरफ रुख कर रहे हैं। और इसी बीच जो है शरद पवार द्वारा किए गए कटाक्ष का भी उन्होंने करारा जवाब दिया और कहा कि शरद पवार का दर्द कुछ और है, लेकिन शरद पवार इस तरीके से सब व्यक्त करते नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला जो है बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या था, किस तरीके से जो है बयानबाजी की जा रही है, किस तरीके से बातें हो रही है। तो ऐसे में अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।